Shah rukh Khan के फैंस इस वीडियो से दूर रहे, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं किस तरीके से पठान मूवी के अंदर एक नैरेटिव सेट किया गया है, जिसको सुनने के बाद कुर्सी की पेटी बांधना तो बहुत दूर की बात है, आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा अंत तक। पठान फिल्म के अंदर 10 कट लगे हैं। सेंसर बोर्ड ने जब इस फिल्म को देखा था तो उन्होंने बोला था कि भाई साहब आपकी फिल्म में बहुत सारी खामियां हैं, तो उसके बाद 10 कट लगने के बाद सेंसर बोर्ड ने इस फिल्म को पास कर दिया। अब वो 10 कट कौन से हैं, जरा उसके बारे में बात कर लेते हैं। पहला तो बेशरम रंग गाने के अंदर जिस तरीके से दीपिका पादुकोण ने बहुत ही बेशरम टाइप के स्टेप्स कर रखे हैं, उन स्टेप्स को, उन क्लोजअप सीन्स को हटा दिया गया है। जिस सीन में नितंब दिख रहा है उस सीन को भी हटा दिया गया है, और जो कुछ और भी शॉट्स है इस गाने के अंदर उनको हटा दिया गया है मूवी के अंदर से। पीएम वर्ड का इस्तेमाल किया है इस फिल्म के अंदर, उसको हटा के मिनिस्टर या फिर प्रेसिडेंट वर्ड का इस्तेमाल किया जाएगा। अब 13 जगह पीएमओ वर्ड का इस्तेमाल किया गया था, उन सभी वर्ड्स को हटा दिया गया है फिल्म के अंदर से। जहां जहां स्कॉच वर्ड का इस्तेमाल किया गया था उसको हटा के ड्रिंक कर दिया गया है। इस फिल्म के अंदर मिसेस भारत माता एक वर्ड था, आप सोचिए इन्होंने भारत माता को मिसेस भारत माता कर दिया था। सेंसर बोर्ड की नजर पड़ी तो उन्होंने साफ बोल दिया कि इस वर्ड को हटाओ, जिसके बाद मिसेस भारत माता वर्ड को हटाकर हमारी भारत माता कर दिया गया है। इस फिल्म के अंदर जहां जहां रॉ वर्ड का इस्तेमाल किया गया था, आर ए डब्ल्यू, उसको हटा दिया गया है। अशोक चक्र के वर्ड को रिप्लेस करके वीर पुरस्कार कर दिया गया है। और सबसे बड़ी बात, इस फिल्म के अंदर एक्स केजीबी की बात करी गई थी। अब ये केजीबी क्या है? केजीबी एक सीक्रेट एजेंसी है सोवियत यूनियन की, जो कि रशिया है आज के जमाने का। तो रशिया की जो एजेंसी है केजीबी, उसको हटाकर, उस वर्ड को हटाकर एसबीयू करने को बोल दिया गया है। और जहां जहां रशियन ब्लैक प्रिजन का वर्ड इस्तेमाल किया गया था उसमें से रशियन वर्ड को हटाकर सिर्फ ब्लैक प्रिजन वर्ड इस्तेमाल करने को कहा गया है। और जहां जहां रशिया वर्ड का इस्तेमाल था उस सभी वर्ड्स को इस फिल्म से हटा दिया गया है। अब आप ये समझिए इस फिल्म के अंदर किस तरीके से एक एंटी रशियन एलिमेंट, एक एंटी रशियन नैरेटिव सेट किया गया है। अब इसके पीछे क्या वजह है उसको सुनने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे दोस्तों, क्योंकि रशिया जो है वो हिंदुस्तान का परम मित्र रहा है। जब जब वॉर हुआ है इंडिया का, जब जब इंडिया पे मुसीबत आई है, हमेशा रशिया ने हमारा साथ दिया है। रशिया हमारा ट्राइड एंड टेस्टेड फ्रेंड है। रशिया से हम सस्ता तेल इंपोर्ट करवाते हैं हमारे देश में। इसी को लेकर जो गल्फ कंट्रीज है और जो वेस्टर्न कंट्रीज है वो हमसे नाराज रहती है, वो बोलती है कि हमसे तेल लो, लेकिन हम रहते हैं रशिया से, क्योंकि रशिया हमें तेल सस्ते दामों पे देता है। ये जानते हुए भी कि इस वक्त रशिया के ऊपर बाकी सभी देशों ने सैंक्शंस लगा रखे हैं, उसके बावजूद भी रशिया हमारी मदद करता है, क्योंकि रशिया हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्त है। लेकिन इस फिल्म के अंदर जिस तरीके से एंटी रशियन एलिमेंट दिखाए गए हैं, अब ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि आपको पता है कि बॉलीवुड को फंडिंग कहां से मिलती है, और जो हमारा बॉलीवुड है ना, वो हमेशा से ही, मैंने नोटिस करी है ये बात कि जो हमारे देश की नीतियां होती है ना, उसके विपरीत काम करता है, उसके अपोजिट चलता है हमेशा। आप देखिए आमिर खान कहां गए थे, टर्की गए थे, टर्की की फर्स्ट लेडी से मिलने के लिए। अब वो टर्की जो हमेशा बोलता आया कि कश्मीर हिंदुस्तान का पार्ट नहीं है, जो हमेशा इंडिया के अपोजिट बातें करता है, उस फर्स्ट लेडी से मिलने के लिए आमिर खान चले गए भाई साहब। अब आप देखिए, ये आमिर खान जैसे लोग जिनको हम इंडियंस ने ही, हम देशवासियों ने इतना बड़ा स्टार बना दिया, इतना अरबपति बना दिया, इनकी फिल्मों को हिट करवा दिया, और ये लोग हमारे देश की नीतियों के अगेंस्ट काम करते हैं हमेशा। अब यही देख लो आप, पठान फिल्म के अंदर केजीबी की बातें हो रही है, रशियन ब्लैक प्रिजन की बातें हो रही है। क्यों रशिया को एक नेगेटिव इमेज में दिखाया जा रहा है, ये जानते हुए भी कि रशिया हमारा दोस्त है? तो गल्फ कंट्रीज को खुश करने के लिए और वेस्टर्न मीडिया में, वेस्टर्न कंट्री में ये आर्टिकल छपवाने के लिए कि इस फिल्म के अंदर किस तरीके से रशिया को बदनाम करा जा रहा है, रशिया को एक नेगेटिव तरीके से दिखाया जा रहा है, तो ये आर्टिकल छपे बाहर देश में, अमेरिका वगैरह में, तो इस वजह से इस फिल्म के अंदर ये प्रोपेगेंडा डाला गया है। अब फिल्म आएगी उसके बाद आप खुद ही देख लेना कि ये बात सच है कि नहीं, क्योंकि जिस तरीके से इसके अंदर कट लगे है फिल्म के अंदर, वो ये दर्शाता है कि इस फिल्म के अंदर एंटी रशियन एलिमेंट डाले गए हैं। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, अपनी राय comment बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।